हेलो फ्रेंट्स स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल जेडी टेक्शेशन क्लासिस में दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अभी तरह सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में दियोए बैल आइकन पे क्लिक कर दीजिए ताकि जैसे ही ह अब स्कीन पर देख सकते हैं यहाँ पर एक सेल्स वाउचर ओपन है और सेल्स वाउचर के अंदर यह हमारी इंवेंट्री है प्लास्टिक स्टैपिग और नीचे यहाँ पर इसकी हिस्टी शो कर रहा है सेल्सिटी आ रही है जिसमें आपे देट इन वोईस नंबर पार्टी और कितनी quantity हमने सेल करी थी और यहां amount यहां पर सारा शो हो रहा है तो friends ऐसी details हम sales voucher के अंदर कैसे open कर सकते हैं और उसके लिए TDL को कैसे उसकर ना है इस वीडियो में हम यही सिखेंगे तो चलिए टैली पर चलते हैं और वीडियो स्टार्ट करते हैं जैसा कि आप स्कीन पर देख रहे हैं मैंने टैली प्राइम ओपन कर लिए और अब हमें TDL फाइल अपलोड करनी है अपनी टैली प्राइम के अंदर ताकि हम sales voucher के अंदर sales history देख सकें तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले आपको यहां से अब एफ़न प्रेस करके help में जाना है help में जाने के बाद यहां पर आपके पास option आएगा TDLs and add-on यहां पर click करना है आपको यहां फिर आप ओवी प्रेस कर सकते हैं यहां click करने के बाद आपके पास right side में option आएगा manage local TDLs इस पर click करेंगे या फिर F4 प्रेस करेंगे जैसे आप F4 प्रेस करेंगे आपके सामने screen open होएगी TDL configuration यहां पर first option आपके पास आ रहा है load selected TDL files on startup इसे आपने yes रखना है तो अब यहां से आपको वो location सेट करनी है जहां पर अपने अपनी TDL file रखी है यहां पर आपके पास select from drive का option आ रहा है इस पर click करेंगे इस पर आकर आप enter करेंगे enter करते ही जिस drive में आपका folder बना है जैसे मेरा folder F drive में तो F पर आकर आप enter करेंगे अब यहां पर मेरा folder जैसे JD taxation classes है यहां मैं से open करूँगा उसके बाद मेरी जहां फाइल है टैली प्राइम TDL में है यहां से मैं इसे भी एंटर कर दूँगा उसके बाद मेरी फाइल का नेम है अब सेल्सिस्टी TDL यहां से मैं से select कर लूँगा select करते हैं यहां पर TDL का option यहां yes आएगा और यहां से से आपने enter करने करने के बाद एंड़ लिस्ट कर देना है और आपके बास कुछ इस तरह की स्कीन को लेगी जिसमें configured लोकली लिखा आएगा और यहां पर टीडिया लोडिड हो चुका है आपका यहां दिखा रहा है वन यानि वन में से वन टीडिया लोडिड हो चुका है अब आपको स्केप करके गेट्व टैली पर आने जैसे आप गेट्व टैली पर आजाएंगे अब आपको इन्यू बिल जानेट करके देखेंगे जैसे में वाउचर एंट्री में आ गया सेल्स में आ गया यहां मैंने 14 नंबर डाल दिया और मैंने यहां डेट सलेक कर ली आज की है 23 और को आपूय और मैं प्यू胜शा करने बिस जाएंगा के अब आप एंटर करता हूं अब कॉनिक्ती दिखार रहा है 186 तव मैंसे एंटर करता हूं इंटर करने के बात बेक्स्पेस करेंगे और यहाँ पर F4 प्रेस करेंगे F4 प्रेस करते ही हम यहाँ डिटेल शो करने लग जाएगा कि लास्ट हमने इन्वोइस कौन-कौन सी इन्वोइस काटी है और किस-किस डेट में किस पार्टी को और कितनी-कितनी कौंटिटी में किस रेट में सेल किया हमने और कितना amount था पर बिल का तो यहाँ पर हमारी sales history शो होने लग गई है ऐसे ही आप किसी पहले की entry में भी देख सकते हैं अगर कोई पहले entry कर रखी है तो उसमें भी आप ऐसी check कर सकते हैं और यह mostly तब यूज होता है जब आप sales की entry कर रहे हैं जैसे आपको दिखाया गए हम पे 166 पीसे सब के बचे हैं और आपने देखना है कि लास्ट आपने किसी को सेल कर रही है तो यहीं से आपको F4 प्रेस करना है और आपको यहां से sales history अपनी चेक कर लेनी है फिर escape से से यहां से हटा सकते हैं और F4 से दुबार आशो कर सकते हैं तो फ्रेंट्स यह आज की वीडियो थी हमारी TDL के ऊपर sales history का TDL इसका लिंक आपको description मिल जाएगा वहां से आप इस TDL को download कर सकते हैं फ्री और को स्ते हैं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो हमारे दावाद दी गई information अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को subscribe कर देजिए और bell icon को press कर देजिए ताकि सारी notification आपके बाद जल से जल पहुंच सके